Hello everyone, welcome to study by Sandeep. Study by Sandeep के इस वीडियो में हम नेक्स्ट 25 क्वेश्चन की को डिस्कस करेंगे जो आपके मध्यकालीन भारत इतिहास से हैं। तो कल हमने 25 क्वेश्चन को डिस्कस किया था। I hope कि आप सबने वो पहला पार्ट देख लिया होगा, और जिस भी स्टूडेंट्स ने वो पहला पार्ट नहीं देखा तो मैं आ, मेरी गुजारिश है कि आप पहले उस पहले पार्ट को देख कर आएँ, उसके बाद नेक्स्ट सेकंड पार्ट को देखें। तो चलिए हम नेक्स्ट 25 क्वेश्चन का 26 नंबर क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। और देखिए इसके अंदर टोटल 25 क्वेश्चन को डिस्कस किया जाएगा, तो आप वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को प्रेस ज़रूर करिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज की वीडियो का फर्स्ट क्वेश्चन, गुलाम वंश। तो देखिए, गुलाम वंश के अंदर किस किस शासक ने कौन से वंश की स्थापना की थी, तो उसके बारे में बात करेंगे। तो गुलाम वंश के अंदर जो कुतुबुद्दीन ऐबक था उसने कुतुबी, इल्तुतमिश इल्तुतमिश ने शमसी और बलबन ने बलबनी शासन की नींव रखी थी। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका। तो इसमें बात कर लेते हैं, क्या बोला गया है कि कुतुबुद्दीन ऐबक ने कुतुबी शासन की नींव रखी थी, इल्तुतमिश ने शमसी और बलबन ने बलबनी शासन की नींव रखी थी। क्वेश्चन नंबर 27 की बात कर लेते हैं, गुलाम वंश को और किन नामों से जाना जाता है? देखिए, गुलाम वंश को किन किन नामों से जाना जाता है? इल्बरी, ममलूक और दास वंश। ठीक है, तो तीन अन्य नाम हैं गुलाम वंश के। तो क्वेश्चन आपका ये भी आ सकता है कि इल्बरी वंश में कौन कौन थे, या ममलूक में किस किस शासक ने शासन किया, या फिर दास वंश। तो आपको ये तीनों नाम याद रखने हैं, गुलाम वंश से रिलेटेड हैं, इल्बरी, ममलूक और दास वंश। क्वेश्चन नंबर 28, दिल्ली का पहला तुर्क शासक किसे माना जाता है? देखिए, जो दिल्ली का पहला तुर्क शासक है उसे कुतुबुद्दीन ऐबक को माना जाता है, क्योंकि कुतुबुद्दीन ऐबक ने दिल्ली सल्तनत की नींव रखी थी। तो दिल्ली का पहला तुर्क शासक किसे माना जाता है? कुतुबुद्दीन ऐबक को। क्वेश्चन नंबर 29, किसकी मृत्यु के बाद कुतुबुद्दीन ने स्वयं को लाहौर का स्वतंत्र शासक घोषित किया? तो मोहम्मद गौरी की डेथ के बाद, क्योंकि मोहम्मद गौरी का ही स्लेव था कुतुबुद्दीन ऐबक, तो उसने लाहौर का स्वतंत्र शासक घोषित किया था खुद को मोहम्मद गौरी की डेथ के बाद। क्वेश्चन नंबर 30, किस सेनापति की मदद से कुतुबुद्दीन ने बंगाल को अपने अधीन किया? कुतुबुद्दीन ऐबक ने बंगाल को अपने अधीन किया। उस टाइम पर सेनापति कौन था? कैमाज रूमी। तो कैमाज रूमी की सहायता से ही कुतुबुद्दीन ने बंगाल को अपने अंडर में किया था। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, कुतुबुद्दीन ने बंगाल का सूबेदार किसे नियुक्त किया? तो बंगाल का सूबेदार नियुक्त किया था कुतुबुद्दीन ने अली मर्दन खां को। अली मर्दन खां को सूबेदार नियुक्त किया था बंगाल का। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, कुतुबुद्दीन ऐबक को उसकी उदारता की वजह से क्या कहा जाता है? तो कुतुबुद्दीन को लाख बख्श के नाम से जाना जाता है। तो ये क्वेश्चन आ जाता है कि कुतुबुद्दीन ऐबक को किस अन्य नाम से जाना जाता है? तो लाख बख्श के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कुतुब मीनार किसने बनवाया? तो कुतुब मीनार आपका कुतुबुद्दीन ऐबक ने बनवाया था। ठीक है, देखिए जो कुतुब मीनार थी इसका निर्माण स्टार्ट किया था कुतुबुद्दीन ऐबक ने। इल्तुतमिश ने बाद में आने के बाद इसको क्या किया था? कंप्लीट किया था। ठीक है, तो कुतुब मीनार का कंप्लीट निर्माण किसने करवाया? इल्तुतमिश ने। और स्टार्टिंग किसने करवाई थी? कुतुबुद्दीन ऐबक ने। तो कुतुब मीनार की ऊंचाई कितनी है? देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दो सौ चौंतीस फुट, 234 फीट कुतुब मीनार की ऊंचाई है। क्वेश्चन नंबर 35, दिल्ली में कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद और अजमेर में ढाई दिन का झोपड़ा किसने बनवाया था? कुतुबुद्दीन ऐबक ने। दिल्ली में इस्लाम मस्जिद है कुव्वत उल इस्लाम और अजमेर के अंदर ढाई दिन का झोपड़ा किसने बनवाया था? कुतुबुद्दीन ऐबक ने। कुतुबुद्दीन ऐबक का मकबरा कहाँ स्थित है? तो कुतुबुद्दीन ऐबक का मकबरा लाहौर के अंदर है, क्योंकि इन्होंने लाहौर का एक स्वतंत्र शासक भी घोषित किया था खुद को मोहम्मद गौरी की डेथ के बाद। तो कुतुबुद्दीन ऐबक का मकबरा कहाँ पर है? लाहौर के अंदर। क्वेश्चन नंबर 37, कुतुबुद्दीन ऐबक की मौत के बाद किसे दिल्ली का शासक बनाया गया? देखिए कुतुबुद्दीन ऐबक की मौत के बाद दिल्ली का शासक आराम शाह को बनाया गया था। कुतुबुद्दीन ऐबक की मौत के बाद किसे दिल्ली का शासक बनाया गया? आराम शाह को। इल्तुतमिश को किसने शासक बनाया? दिल्ली के अमीरों ने। ठीक है, इल्तुतमिश को किसने शासक बनाया था? दिल्ली के जो अमीर लोग थे उन्होंने इल्तुतमिश को अपना शासक नियुक्त किया था। नेक्स्ट बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 40, तुर्कान ए चहलगानी क्या है? तो यो अपना जो तुर्कान चहलगानी है यह एक चालीस तुर्क सरदारों का एक दल था। इसके अंदर टोटल चालीस व्यक्ति थे, सरदार थे, तो उनका दल है। इसे इल्तुतमिश ने बनवाया था। तो इल्तुतमिश ने टोटल चालीस जो तुर्क सरदार थे उनका एक दल बनाया था, एक कमेटी बना दी थी, जिससे कि वो सभी निर्णय उन पर छोड़ देता था। तो उसे क्या कहा गया? तुर्कान चहलगानी। फोर्टी वन क्वेश्चन, इल्तुतमिश के शासनकाल में किसने पश्चिम उत्तर भारत पर आक्रमण किया? इल्तुतमिश के शासनकाल में किसने पश्चिम उत्तर भारत पर, देखिए पश्चिम उत्तर भारत पर किसने आक्रमण किया था? मंगोल शासक चंगेज खां ने। मंगोल का शासक था कौन? चंगेज खां। इसने इल्तुतमिश के समय पश्चिम उत्तर भारत पर आक्रमण किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। इल्तुतमिश ने किसे बंगाल का गवर्नर नियुक्त किया? हुसामुद्दीन को। तो इल्तुतमिश ने बंगाल का गवर्नर हुसामुद्दीन को नियुक्त किया था। किसने उज्जैन पर आक्रमण कर महाकाल का मंदिर लूटा? महाकाल का मंदिर किसने लूटा था? इल्तुतमिश ने। कब? बारह सौ चौंतीस से पैंतीस में। उज्जैन पर आक्रमण कर महाकाल का मंदिर किसने लूटा? इल्तुतमिश ने। कब लूटा? बारह सौ चौंतीस से पैंतीस ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। इल्तुतमिश ने कौन सी व्यवस्था लागू की? तो इल्तुतमिश ने जो इक्ता प्रणाली थी, इक्ता प्रणाली की व्यवस्था को लागू किया था किसने? इल्तुतमिश ने। देखिए इक्ता प्रणाली क्या होती है? ये घोड़ों को दागने की एक प्रथा थी, उन पर निशान लगा देते थे। तो ये इक्ता प्रणाली, या हम ये भी कह सकते हैं कि उस टाइम पर जो कर लिया जाता था वो भी किसने किया था? इल्तुतमिश ने। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। उसने किस नाम के सिक्के चलाए? जो इल्तुतमिश था उसने किस नाम के सिक्के चलाए थे? जितल और टंका। जितल और टंका नाम के सिक्के चलवाए थे किसने? इल्तुतमिश ने। रजिया सुल्तान, देखिए रजिया सुल्तान इंडिया की पहली महिला शासिका थी जो बारह सौ छत्तीस से लेकर बारह सौ चालीस तक शासन किया। यह किसकी बेटी थी? इल्तुतमिश ने अपनी ही बेटी रजिया को उत्तराधिकारी बनाया। रजिया दिल्ली सल्तनत की पहली और अंतिम महिला शासक थी। बारह सौ छत्तीस में वह दिल्ली की गद्दी पर बैठी। रजिया बेगम ने जलालुद्दीन याकूत को अमीर आखुर नियुक्त किया था। भटिंडा के सूबेदार अल्तुनिया। देखल दोस्तों, हमने ये बताया था कि जो रजिया सुल्तान है उसकी शादी अल बरूनी से हुई थी। नहीं, हमने कल कल के लिए सॉरी दोस्तों, कल गलत बोल गया था मैं। तो जो रजिया सुल्तान है उसकी शादी अल्तुनिया के साथ हुई थी। भटिंडा का एक सूबेदार था अल्तुनिया, इसके साथ इसने शादी की थी। तो इसी बीच इल्तुतमिश के एक पुत्र बहराम शाह ने सत्ता हथिया ली और भटिंडा से दिल्ली आते वक्त रजिया और अल्तुनिया की हत्या कैथल के निकट कर दी थी। तो हमने कल डिस्कस किया था कि कैथल के निकट जो हमारा पहला लेक्चर था उसमें हमने डिस्कस किया था इस चीज़ को कि कैथल में रजिया और अल्तुनिया की डेथ करवा दी थी इसके भाई ने। क्या नाम था उसका? बहराम शाह। तो बहराम शाह ने इनकी हत्या कर दी थी। इतिहासकार मिनहाज उस सिराज के मुताबिक रजिया का स्त्री होना उसके पतन का कारण था। Question number forty seven, Jalaluddin Firoz Khilji Delhi गद्दी पर कब बैठा? बारह सौ नब्बे के अंदर। जो जलालुद्दीन था, जलालुद्दीन फिरोज खिलजी दिल्ली गद्दी पर बारह सौ नब्बे में बैठा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट, तो आज की वीडियो में हम करीब करीब थर्टी क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुल्तान बनने से पहले जलालुद्दीन क्या था? जलालुद्दीन सुल्तान बनने से पहले बुलंदशहर का इफ्तादार था। बुलंदशहर का इफ्तादार। नेक्स्ट क्वेश्चन, नवीन मुसलमान किसे कहा गया? जो नए मुसलमान थे उसे किसे कहा गया था? दिल्ली में बसने वाले मंगोलों को। दिल्ली के अंदर जो भी मंगोल बसते थे उनको नया मुसलमान कहा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, किसने जलालुद्दीन फिरोज खिलजी की हत्या कर दिल्ली की गद्दी हासिल की? अलाउद्दीन खिलजी ने। अलाउद्दीन खिलजी ने बारह सौ छियानवे ईस्वी में जलालुद्दीन फिरोज खिलजी की हत्या कर दिल्ली की गद्दी को हासिल किया था। Question number fifty one, Jalaluddin Khilji के शासन में अलाउद्दीन क्या था? जलालुद्दीन खिलजी के शासन में अलाउद्दीन एक कड़ा मानिकपुर का सूबेदार था। कड़ा मानिकपुर एक शहर है जिसका क्या था वो? सूबेदार था। फिफ्टी टू, उसने देवनागरी सॉरी देवगिरी पर आक्रमण कब किया था? जो अलाउद्दीन खिलजी था उसने देवगिरी पर आक्रमण बारह सौ छियानवे ईस्वी में किया था। देखिए बारह सौ छियानवे में वो राजगद्दी पर बैठा था, तो उसी टाइम उसने किस पर आक्रमण किया? देवगिरी पर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, सिकंदर ए सानी की उपाधि किसने ग्रहण की? देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी थ्री, सिकंदर ए सानी की उपाधि किसने ग्रहण की? तो आपका आएगा अलाउद्दीन खिलजी ने। तो अलाउद्दीन खिलजी को सिकंदर ए सानी के रूप में भी जाना जाता है। अलाउद्दीन के समय किसने दिल्ली में विद्रोह किया था? तो अलाउद्दीन के टाइम पर दिल्ली पर विद्रोह किया था हाजियों ने। हाजी ने अलाउद्दीन के समय पर दिल्ली में विद्रोह किया था। हाजियों के विद्रोह को किसने ख़त्म किया? देखिए, विद्रोह को ख़त्म किया था हमीदुद्दीन ने। हमीदुद्दीन अलाउद्दीन खिलजी का सेनापति था, जिसने क्या ख़त्म किया था? हाजियों का विद्रोह। अलाउद्दीन ने कौन सा सिद्धांत चलाया था? तो अलाउद्दीन ने दैवी अधिकार, एक सिद्धांत चलाया था, दैवी अधिकार। अलाउद्दीन खिलजी ने सेना में कौन सी प्रथा शुरू की? देखिए, सेना के अंदर हुलिया रखने की प्रथा को स्टार्ट किया था किसने? अलाउद्दीन खिलजी ने। तो क्वेश्चन नंबर 58 की बात कर लेते हैं। खिलजी वंश में घोड़ों को दागने की पद्धति किसने शुरू की थी? अलाउद्दीन खिलजी ने। घोड़ों को दागने की प्रथा किसने स्टार्ट की थी? अलाउद्दीन खिलजी ने। क्वेश्चन नंबर 59 जो आज की वीडियो का हमारा लास्ट क्वेश्चन रहेगा, भू राजस्व व्यवस्था को अधिक प्रभावी बनाने के लिए अलाउद्दीन खिलजी ने किसकी स्थापना की? दीवाने मुस्तखराज। भू राजस्व व्यवस्था को अधिक प्रभावी, ज़्यादा इफेक्टिव बनाने के लिए अलाउद्दीन खिलजी ने किसकी स्थापना की थी? दीवाने मुस्तखराज। तो देखिए, आज करीब करीब हमने थर्टी के समथिंग क्वेश्चन को डिस्कस किया। तो हमारे जो सीरीज़ है उसका ये आज पार्ट थ्री था। तो आई होप कि आपको सीरीज़ बहुत अच्छी लग रही होगी। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो सके। तो बेल आइकन को भी प्रेस करिएगा। तो चलिए, इस सीरीज़ की इस वीडियो में आज इतना ही। नेक्स्ट वीडियो के लिए हम चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा ताकि आपको वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। तो चलिए आज के लिए इतना ही। Thank you.